चलिए सब लोगों को गुड मॉर्निंग। STC Coaching से Subodh sir बोल रहे हैं और ये साल समाप्त होने वाला है। आइए उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बात देखिए। वीडियो देख रहे हैं तो दो मिनट टाइम दीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा तो और अच्छा रहेगा। आइए शुरुआत करते हैं। पहले कोरोना के ठीक पहले कुछ यादों से शुरू करते हैं। कोरोना के ठीक पहले कोचिंग का क्या हाल था और अब क्या हाल है। हमारा ही नहीं, हर जगह के कोचिंग का यही हाल है। कोरोना से पहले देखिए, आप ये टीवी को सब लोग पहचानते होइएगा, जो भी हमारे क्लासरूम में पढ़ते होइएगा इस टीवी को पहचानते होइएगा। ये टीवी भी बेचारा हमारा बहुत साथ दिया है। 2009 से, यह 2009 में हमारे कोचिंग में पहला बार सीसीटीवी लगा था। 2009 से अब तक चल रहा है। यह वही प्लेस है जहां अभी आप लोग पढ़ते हैं। देखिए टीवी पर अभी भी कोचिंग का नाम लिखा हुआ है और यह कोचिंग को आप लोग यह टीवी को पहचानते हैं, कोचिंग को तो पहचानते ही हैं। कोरोना से पहले देखिए दो दो क्लास चला करता था एक बार में। ऊपर जो अभी कंप्यूटर लगा हुआ है, अभी जो आप लोग को सेट बनाने के लिए जो कंप्यूटर लगाया गया है वही वाला रूम है। पहले वहाँ कंप्यूटर नहीं था, पहले वहाँ पर एक टीवी लगा होता था और दो क्लास एक साथ चलता था। पिक्चर को हम और अच्छे से दिखाते हैं, एक मिनट इंतज़ार करिएगा। देखिए यह जो क्लास नंबर एक जिसमें अभी आप लोग पढ़ते हैं, यह एक नंबर है, क्लासरूम वन है और यह क्लासरूम टू है। ऊपर में टीवी लगा हुआ होता था, टीवी पर ही लोग पहले पढ़ते थे। जब ऑनलाइन का ज़माना हुआ तो टीवी को छोड़ दिया गया और ऑनलाइन का शुरुआत किया गया। तो हमारा क्लास समझिए 2009 से ही ऑनलाइन चलता था, लेकिन इंटरनेट पर नहीं, टीवी पर। जो आपके पहले अंकल लोग पढ़ते होंगे वो आपको बताते होंगे। कभी समय था बैच में एक एक हज़ार लोग तक एक बार में पढ़ते थे, दो दो टीवी लगा होता था। धीरे धीरे समय बदला, ऑनलाइन का ज़माना आ गया तो अब टीवी को बंद कर दिया गया और सिर्फ ऑफलाइन एक ही क्लासरूम रह गया। कोरोना के पहले का कुछ याद हम कर रहे हैं, आपको भी दिखा रहे हैं। यही क्लासरूम है जिसमें अभी आप पढ़ते थे, लोग भी पहले पढ़ते थे।
वही क्लासरूम है। यह आपको जो अभी जो पिक्चर देख रहे हैं, ये आपको 2018 का पिक्चर है। यह जो पिक्चर आप देख रहे हैं, ये 2016-17 का पिक्चर है। ग्यारह बजे का बैच है यह। यह बैच बारह बजे खुला था। यह बैच तो 2019 का है, 2019 का है, कोरोना के ठीक पहले का है। दस बजे का बैच है, टेन ए एम का। 2019 या 20 का बैच है, 2019 का ही शायद बैच है, जस्ट अभी बैच है। चलिए देखिए, पहले जो कोचिंग का रिजल्ट हुआ करता था, ये देखिए रिजल्ट है, सारे पेपर में निकला था Motihari के, जितने भी Motihari के पेपर में हैं, जो भी लीडिंग अखबार था सब में निकला था उस समय। यह देखिए कब का है, 2011 का रिजल्ट है, 2011-12 का देखिए। आईबीपीएस बैंक क्लर्क का रिजल्ट आया था, उसमें इतना सारा कोचिंग का रिजल्ट हुआ था, इतना कोचिंग का रिजल्ट हुआ था कि पूरे एक पेपर में वो नहीं मतलब ये हो सका था, पूरा एक पेपर में आ भी नहीं सका था, कुछ फोटो बाकी भी रह गया था। तो लगभग उसमें 300 के आसपास रिजल्ट था, सिर्फ एक एग्जाम में 300 के आसपास रिजल्ट था। आप लोग को कहते हैं कि चलिए हमारे अभी तक लगभग तीस हज़ार लोग हमारे कोचिंग से जॉब करते हैं, आप लोग को बिलीव नहीं होता है, इसलिए संजोग से पहले का एक पेपर का कटिंग था, वही आपके सामने प्रस्तुत किए हैं। तो आइए, यह बात तो हो गया पुरानी यादें। कैलेंडर लौटता है, कैलेंडर का डेट रिपीट करता है, लेकिन पुरानी यादें यादें कर सकते हैं, समय लौटता नहीं। अब आइए आज की बात करते हैं, जिस पर्पस से वीडियो बना रहे हैं उस पर्पस से देखिए, आप लोगों को पता चला ही होगा कि कोचिंग का फी बढ़ रहा है, हर जगह का बढ़ रहा है। कोरोना के बाद जो भी शहर के टीचर्स लोग हैं वो एक मीटिंग किए और तय किए कि भाई जो अभी वर्तमान फी है उसमें हम लोग सरवाइव नहीं कर पा रहे हैं।
तो इसलिए कोचिंग का फ़ी बढ़ाने का निर्णय किया गया और हमारा फ़ी तय किया गया है 5100। यह हम तय नहीं किए हैं, सभी शिक्षक एक दूसरे का फ़ी तय किए हैं, एक संघ सबका फ़ी तय किया है। जो नए शिक्षक हैं मिनिमम उनका 3500 है, कुछ और दिनों से पढ़ा रहे हैं किन्हीं का 4000 है, कुछ और दिनों से पढ़ा रहे हैं किन्हीं का 4500 है। हम सबसे पहले से शहर में पढ़ा रहे हैं, इसलिए हमारा 5100 है। ऑनलाइन का फ़ी 2500 हो जाएगा, क्योंकि ऑनलाइन का जो फ़ी है वो ऑफलाइन का 50% होता है, वह ऑफलाइन का 50% होता है, आप लोग जानते ही हैं। हालांकि ऑनलाइन का फ़ी अभी तय नहीं किया गया है और यह हो भी नहीं सकता है। रीजनिंग का अब नए साल से रीजनिंग का फ़ी अलग से लगेगा। यदि आप ऑफलाइन रीजनिंग पढ़िएगा, यदि आप डिमांड करते हैं कि भाई ऑफलाइन सर हमको पढ़ाइए, तो 1500 रुपया अलग से पेड करना होगा। शहर के जितने भी टीचर्स हैं वो रीजनिंग का फ़ी आपको अलग से लेते हैं, एक हम ही अभी तक नहीं लेते थे। तो हमारा भी फ़ी अब रीजनिंग का अलग से 1500 हो जाएगा, ऑफलाइन पढ़ाएंगे। अब तक आपको दो तरह का बुक कोचिंग में पढ़ाते हैं। एक हमारा अपना ही लिखा हुआ बुक है, ये हमारा अपना लिखा हुआ बुक है बृहत अंकगणित, और एक नवीन अंकगणित। जिनका मैथ बेसिक अच्छा है, जो साइंस बैकग्राउंड से हैं, जिनका इंटरमीडिएट में 10+2 में मैथ रहा है, उनको हम सलाह देते हैं कि हमारा बुक पढ़िए। जिनका मैथ बहुत अच्छा नहीं है उनको हम सलाह देते हैं कि ठीक है भाई, आप बेसिक बुक आर एस अग्रवाल का नवीन अंकगणित पढ़िए। अभी तक आपको यह बुक पढ़ाते थे तो आपसे 3100 रुपया चार्ज करते थे, यह बुक पढ़ाते थे तो 1100 चार्ज करते थे, और सलाह देते थे कि भाई यदि आप यह पढ़ लेते हैं नवीन अंकगणित तो यह आपका बेसिक अच्छा हो जाएगा, उसके बाद यह बुक आप पढ़ सकते हैं। जो अभी तक की बातें हैं। एडवांस के लिए कोचिंग का स्टडी मटेरियल चलता है। अब आपके मन में सवाल आएगा कि बृहत अंकगणित पढ़ लेंगे तो फिर एडवांस कहाँ से पढ़ेंगे, तो एडवांस के लिए कोचिंग का स्टडी मटेरियल बना दिया गया है, एडवांस और डीआई दोनों का। हम अपना जो हमारा कैरियर शुरू हुआ, हम अपने बारे में बता रहे हैं, हम 96 से इस लाइन में है। पहले हम सिर्फ ऑथर हुआ करते थे, पहले हम एक लेखक थे, जो आप पढ़ते हैं बुक, वैसा ही बुक लिखने का काम करते थे। पहले हम टीचर नहीं थे, सिर्फ ऑथर थे। जो आप बृहत अंकगणित पढ़ते हैं, आर एस अग्रवाल पढ़ा पढ़ते हैं, वो मैथ का पहले हम सिर्फ बुक ही लिखते थे। और हम अपने लाइफ में नहीं भी तो कम से कम 25 से 30 बुक लिखे हैं। पहले हम सिर्फ बुक ही लिखा करते थे। हमारा काम ही था, हमारा काम ही था मैथ का ट्रिक्स निकालना। हमारा काम ही था मैथ का अच्छा से अच्छा कंसेप्ट देना। हमारा कैरियर ट्रिक्स बनाने के लिए ही शुरू हुआ। हम अपना कैरियर जो शुरू किए वो ट्रिक्स बनाने का ही काम हम स्टार्टिंग किए। और ये हम किए हैं 96 से हम अपना करियर शुरुआत किए। तो 96 से ही हम किताब लेखन का काम करते थे। 5 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे को पहला बार हम अपना कोचिंग का स्टार्टिंग किए हैं। पहला बार 5 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे को हम अपना कोचिंग ओपन किए हैं और 5 जनवरी 98 से हम पढ़ाना स्टार्ट किए। अब अभी अब हम टीचर भी बन गए, ऑथर तो थे ही, ऑथर तो थे ही, अब हम एक टीचर भी बन गए। 98 से। 2009 में पहला बार हम ग्यारह सौ रुपया फी रखे। 2009 में पहला बार हम ग्यारह सौ रुपया फी रखे और आज भी आपको आर एस अग्रवाल ग्यारह सौ रुपया में पढ़ाते हैं। आप सोचिए लगभग कितना वर्ष हो गया, तेरह वर्ष। तेरह वर्षों से आपको आर एस अग्रवाल का जो बुक है नवीन अंकगणित, उसका फी नहीं बढ़ा। और पहले हम यही बुक पढ़ाते थे, आर एस अग्रवाल का है, पूरे ऑल ओवर इंडिया में, पूरे इंडिया में हम पहले आदमी हैं, पूरे इंडिया में हम पहले आदमी हैं जो आर एस अग्रवाल का बुक पढ़ाना शुरू किए एज ए कोचिंग में। उसके पहले पूरे इंडिया में कोई ऐसे आदमी नहीं थे जो एक कोचिंग में पूरा आर एस अग्रवाल का बुक पढ़ाते हों, एक शॉर्टकट मेथड से या कंसेप्ट से। पूरे इंडिया का हम फर्स्ट आदमी है, ये हम दावे के साथ कह सकते हैं। यदि कोई है तो वो दावा हमारे सामने पेश कर सकते हैं। पूरे इंडिया का हम पहला आदमी है जो आर एस अग्रवाल एक कोचिंग में पढ़ाना शुरू किए और उसको दोनों मेथड से, जनरल कंसेप्ट से भी और शॉर्टकट मेथड से भी। उस समय इंडिया में गिने चुने टीचर्स थे, दो चार टीचर्स थे जिस समय हम पढ़ाना शुरू किए, गिने चुने लोग थे, सिर्फ पटना के लोग थे, पटना से बाहर इस चीज़ का तैयारी ही नहीं होता था।
और देखिए तेरह वर्षों से आर एस अग्रवाल का जो नवीन अंकगणित है उसके फी में कोई बढ़ोतरी नहीं हुआ, तो जाहिर है कि अब तो बढ़ोतरी बनता है, इसीलिए बढ़ोतरी अब होगा। तो अब आप बृहत अंकगणित पढ़िए या आर एस अग्रवाल पढ़िए, कोई भी बुक पढ़िए, 2022 से 1 जनवरी 2022 से अब आपको इसके जगह पर 5100 फी लगेगा। आप चाहे कोई भी बुक पढ़िए, आपकी मर्जी है, आप मर्जी है तो आर एस अग्रवाल का नवीन अंकगणित पढ़िए और मर्जी है तो बृहत अंकगणित पढ़िए, आपको 5100 फी लगेगा। लेकिन एक अनुभवी शिक्षक और एक नए शिक्षक से पढ़ने में क्या फ़र्क है, उस फ़र्क को आप नहीं समझते हैं। वो फ़र्क हम दिखाते हैं क्या फ़र्क है। एक बात और समझिए, जितनी भी बातें हम पढ़ाते हैं हमारा खुद का रिसर्च किया हुआ है। आज हमारी रिसर्च की हुई बातें दूसरे लोग पढ़ाते हैं। आज जितने भी लोग देख रहे हैं वो सब लोग हमारे रिसर्च किए हुए बात पढ़ाते हैं। जो बात हम 20 साल पहले पढ़ाए हैं आज वहीं प्रचारित होते होते लोग पढ़ाते हैं। हम बात केवल इस शहर की नहीं कर रहे हैं, बात हम ऑल ओवर इंडिया की कर रहे हैं। क्योंकि उस समय हम पढ़ाना शुरू किए उस समय हम बुक लिखते थे, आज हमारे बुक लाखों लाख लाखों लोग पढ़े हैं, हजार में नहीं लाखों लोग पढ़े हैं। तो उस समय हम बुक लिखे थे जिस समय तो गिने चुने दो चार टीचर हुआ करते थे, तो लोगों अच्छा ऑफलाइन में भी लगभग हम लाखों लोग को पढ़ाए, तो वो बात या वो पढ़ाई प्रचारित हुआ धीरे धीरे। तो हम दूसरे का चीज़ नहीं पढ़ाते हैं, हमारे रिसर्च किए हुए लोग दूसरे लोग पढ़ाते हैं। ये बात आप पहले समझ लीजिएगा। लेकिन अब देखिए पढ़ाने में क्या अंतर हो जाता है वो यहाँ पे एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। चलिए इसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे, अभी नहीं तो कभी नहीं, समझ बता ही देते हैं, इसकी भी समझ लीजिए। 31 तारीख तक, 31 दिसंबर तक, 31 दिसंबर 2021 तक आप 1100 रुपया में एडमिशन करवा करके आर एस अग्रवाल पढ़ सकते हैं, नवीन गणित पढ़ सकते हैं। इसके बाद अभी नहीं पढ़े तो कभी नहीं यह मौका अब मिल सकता है। यही आर एस अग्रवाल पढ़ने का इक्यावन सौ रुपया एक जनवरी के बाद लगेगा। तो इसके लिए नया बैच आपको खुल जाएगा कितने तारीख से? 15 जनवरी से, खरमास के बाद 15 जनवरी 2022 न्यू बैच खुलेगा।
यही आपको offer वाली बात बता रहे थे जो आप ऊपर थंबनेल में देखे होइएगा। यह टाइम रहेगा, इसमें आपको बुक चलेगा नवीन अंकगणित, नवीन अंकगणित, और इसका जो बैच का जो टाइम होगा वह टाइम होगा फाइव पी एम। जिनको भी यदि अभी पढ़ना है तो आप इकतीस दिसंबर तक एडमिशन करवा लीजिएगा तो आपको चार हज़ार रुपये का बचत होगा। एक जनवरी से आपको फी इक्यावन सौ हो जाएगा। अभी आप एडमिशन लेते हैं तो ग्यारह सौ रुपया ही लगेगा इकतीस दिसंबर तक, तो आपको चार हज़ार रुपया का आप क्या कर सकते हैं, सेविंग कर सकते हैं, बचत कर सकते हैं। क्योंकि यह जो फीस तय किया गया है ये हमारे द्वारा नहीं, शहर के सभी टीचर्स लोग मिल के तय किए हैं। वो हमारा एक समाज है, शहर का शिक्षक लोग हमारे समाज हैं, हम उनसे दूर नहीं रह सकते हैं। तो जो सब लोग के सामने हम भी कमिटमेंट कर लिए हैं, तो एक जनवरी दो हज़ार बाईस से हम आपको फिफ्टी वन हंड्रेड लेंगे ही लेंगे। तो यदि कोई चाहते हैं कि चलिए हमको पढ़ना है तो आप ग्यारह सौ रुपया में अभी ही एडमिशन करवा लीजिए। आपको जब मर्जी होगा तब पढ़िएगा। मान लिया जाए कि कोई अभी इंटर का एग्ज़ाम देने वाले हैं, उनको है कि सर इंटर का एग्ज़ाम देंगे तो पढ़ेंगे, तो आप अभी ही ग्यारह सौ में एडमिशन करवा लीजिए और जब से मन होगा तब से स्टार्ट करिएगा। ये नवीन अंकगणित आप कभी भी पढ़ सकते हैं। आप एडमिशन करवा करके I card को सेफली रख लीजिएगा। ग्यारह सौ रुपया में एडमिशन करवा लीजिए और I card आप बनवा के रख लीजिए और I card पर लिखवा लीजिए। ये I card आप रखवा लीजिए, पढ़ना शुरू मत करिए। आप कहिएगा कि सर हमको अभी नहीं पढ़ना है, हमको मार्च में पढ़ना है, हमको सर दो हज़ार बाईस में नहीं दो हज़ार तेईस में पढ़ना है। तो आप कभी भी पढ़िएगा, लेकिन एडमिशन आप अभी ग्यारह सौ में करवा के रख लीजिए। मान लिया कि जिनको अभी इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम देना है टेन प्लस टू का, तो जाहिर है कि आपका फरवरी में एग्ज़ाम होगा, तो आप मार्च से पढ़िएगा, बैच तो खुलते ही रहेगा। तो आप क्या करिए कि ग्यारह सौ में एडमिशन करवा लीजिए और मार्च से ही पढ़िएगा। उस I card पर आपको लिख देंगे मार्च दो हज़ार बाईस से लागू। इससे आपको होगा क्या कि आपको चार हज़ार रुपये का बचत हो जाएगा। पढ़ाई वही मिलेगा लेकिन चार हज़ार रुपया का पढ़ाई और अच्छा मिलेगा। दो हज़ार बाईस से जो पढ़ाने का ढंग है, तरीका है, वो सब बदलने जा रहा है। समय अनुसार हम भी अपना हमेशा पढ़ाई में परिवर्तन किए हैं। जो कोई पढ़े होइएगा हमसे तीन चार साल पहले, अभी जो पढ़ते होइएगा उसमें फ़र्क पाते होइएगा। हर साल हम भी अपना पढ़ाई अपडेट करते हैं।
देखिए, एक अनुभवी शिक्षक और एक नए शिक्षक से पढ़ने में क्या अंतर होता है वो हम आपको बताते हैं। तो देखिए, जैसे क्वेश्चन है, हर कोई बनाना जानते होइएगा कि नहीं जानते उनको ही बता दे रहे हैं कि कोई संख्या में बत्तीस से भाग देते हैं तो शेष उनतीस बचता है, तो आठ से भाग देने पर शेष क्या बचेगा। मार्केट में ट्रिक है कि बत्तीस पहले वाला जो शेष है वह शेष कितना है, उनतीस, तो उनतीस में ही आठ से भाग दे के रिमाइंडर निकाल लेते हैं, शेष बच गया पाँच, आंसर हो गया। पहले वाला जो रिमाइंडर है उसी में दोबारा भाग दे देते हैं और आंसर हो गया पाँच। यह ट्रिक हमारा ही बनाया हुआ है, इंडिया में फर्स्ट टाइम हम यूज किए हैं, फिर धीरे धीरे सब लोग यूज किए। लेकिन बात है कि हम छोटे शहर में पढ़ाते हैं, आप लोग को बिलीव नहीं होगा तो बिलीव दिला देते हैं, आपको प्रूफ दे देते हैं। अब यही क्वेश्चन है, फिर बत्तीस से भाग देते हैं तो उनतीस शेष बचता है, तो सात से भाग देने पर, तो अब उनतीस में सात से भाग दीजिएगा तो रिमाइंडर हो जाएगा वन और आंसर हो जाएगा आपका गलत, जबकि इसका आंसर हो जाएगा तय नहीं कर सकते, इसका आंसर तय नहीं होगा। अब यही देखिए, जो एक अनुभवी शिक्षक है और जो अनुभवी नहीं है, इसी का फर्क पड़ता है। जो नए शिक्षक हैं वो तेज लड़के के समान है, वो तो ये बात कहीं से सीख लिए और वो एक क्वेश्चन बता दिए, लेकिन ये क्वेश्चन आपको नहीं बताए। अब आप ऐसे ही बनाइएगा, आंसर कहिएगा एक, आंसर हो जाएगा गलती। आप कहिएगा, अब आप लड़ने लगिएगा दूसरे से, ना हमारा सर ऐसे बताए हैं, देखिए कॉपी में। दूसरा आदमी कहेगा ना एक गलती है, लेकिन तब पूरी बात तो आपको समझाए नहीं। इसमें भी अब कंडीशनल होता है, तो उसी में वैसा होता है जो बत्तीस को विभाजित करे। तो पहला क्वेश्चन में बत्तीस को आठ विभाजित कर रहा था इसलिए निकलेगा, दूसरा क्वेश्चन में बत्तीस को सात विभाजित नहीं करता ऐसा निकलेगा। तो जिसके पास अनुभव है वो आपको वहां पर क्लियर बताएगा कि कब आप गलती करिएगा, कब ऐसा होता है और कब ऐसा नहीं होता है। जो नए लोग हैं यही नहीं बता पाते क्योंकि उनके पास अनुभव की कमी है। और जो पुराना टीचर होगा, जो इस बात को एक हजार बार पढ़ाया होगा, उसको सब पता है। तो अब आपको प्रूफ देते हैं, आप आपको हम प्रूफ देते हैं। हमारे बुक में, हमारे बुक में यह बात लिखा हुआ है बृहत अंकगणित में, और हमारा बुक दो हज़ार पंद्रह में, दो हज़ार पंद्रह से भी पहले पब्लिश हुआ है। यह जो नंबर सिस्टम है, यह जो बुक है, ये आपको ये बात हम लिखे हैं दो हज़ार 2013 में ही लिखे हैं, 2013 में ही लिखे हैं, 2013 में ही लिखे हैं। 2013 से पहले कोई ऐसा बुक आप बता दीजिए जिसमें ये बात लिखा होगा तो हम आज से पढ़ाना छोड़ देंगे। तो ये इंडिया में फर्स्ट बार जो सही कंसेप्ट है लोगों को हम बताएं। ऐसी बहुत सारी बातें हैं। तो शुरू से बोले कि जो भी हम पढ़ाते हैं हम अपना रिसर्च करते हैं, हमारा अपना रिसर्च किया हुआ है, हमको पता है कि आप कहाँ गलती करिएगा। जब हम पढ़ाते हैं तो उसमें आपको ध्यान दिलाते हैं कि यहाँ पर आपसे गलती होगा, यहाँ यहाँ आप गलती कर सकते हैं। नए लोग यही नहीं बता पाते हैं, आपको बस सीधा बता देंगे कि ऐसे जाइए। बार बार हम एग्जाम्पल देते हैं कि इससे पूछिएगा कि पटना जाना है कितना समय लगेगा, तो लोग कहते हैं अरे तीन घंटा का रास्ता है जाइए ना। लेकिन जो हजार बार गया वो कह देगा बाप रे है तो रास्ता तीन ही घंटा का, लेकिन पुल पर बड़ी जाम होता है वो सातों घंटा लग जाएगा। देख लीजिएगा, कम से कम पाँच छः घंटा समय लेके चलिएगा, पहले पहुंच जाइएगा वो ठीक है, नहीं कहीं पुल पर जाम में भेटा गए तो आपका काम बिगड़ जाएगा। ये अनुभव वाला आदमी बताएगा। नया आदमी कह देगा अरे तीन घंटा का रास्ता है जाइए ना, लेकिन ये तो नहीं बताएगा कि पुलवा पर जाम लगता है। वो कौन बताएगा? जो बहुत बार उसको झेला है। तो जिसके पास अनुभव है वो आपको आगे पीछे की बात बताएगा, और अच्छा टीचर वही है जो आपको क्वेश्चन के आगे पीछे की बात बताते चले। यही फर्क है नए टीचर और पुराने टीचर में। जैसे और देखिए कंपाउंड इंटरेस्ट में आप बचपन से याद करिए या कोई भी किताब उठा के देख लीजिए, कोई भी किताब उठा के देख लीजिए, तो उसमें बस दो ही बात होता है। जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवृद्धि ब्याज में ब्याज जुड़ता है तो दो ही यूज होता है। देखिएगा, एक छमाही जुड़ता है और एक तिमाही जुड़ता है। हर एक बुक में यही दोनों बात बचपन से आप भी पढ़े होइएगा। नहीं, पहला हम अपना बुक लिखे उसमें देखिएगा ब्याज को पाँच महीना पर जोड़े हैं, ब्याज को सात महीना पर जोड़े हैं, ब्याज को अट्ठारह माह में जोड़े हैं, ब्याज को दो माह में जोड़े हैं, ब्याज को पाँच वर्षों में जोड़े हैं कि पाँच वर्षों में जोड़े। तो एक हम रियल कंसेप्ट बताए कि भाई ये ब्याज जोड़ना होता क्या है, ब्याज जोड़ना होता क्या है, और अलग अलग रहेगा तब क्या करेंगे। तो जो जो अब तक जो किताब बना था उसमें तिमाही छमाही लिखा जाता था, एग्जाम में भी यही पूछता था। लेकिन पहला बार हम बुक में लिखे कि नहीं, ब्याज तो कभी भी जुड़ सकता है, कभी भी जुड़ेगा तब क्या करिएगा। और देखिएगा सीजीएल में पूछना शुरू किया, शायद 2020 में ही पहला बार पूछा कि यदि ब्याज पाँच महीना पर जुड़ेगा तो कैसे बनाएंगे।
और ये सब बात हम शुरू किए हैं। इंडिया में पहला बार हम अपने बुक में ये सब बात लिखे हैं। अभी भी हमारा देख लीजिए, कोई भी चैप्टर उठा करके कंपाउंड इंटरेस्ट अभी सात बजे के बैच में पढ़ा रहे हैं। हमारे बुक में जो लिखी गई बातें हैं, इंडिया के किसी भी बुक में कंपाउंड इंटरेस्ट उठा के देख लीजिएगा तो जो हमारे बुक में लिखी गई बातें अभी इंडिया के किसी भी बुक में लिखा गया वैसा बात नहीं। बिल्कुल आपको कंसेप्ट क्लियर कर देगा, दिमाग हिला के रख देगा। लेकिन एक बार दिमाग हिल जाएगा ओकर बाद एकदम कभी नहीं हिलेगा। तो यही फर्क है, एक नए टीचर एक पुराने टीचर। नए टीचर करते क्या हैं, जो मार्केट में चल रही बातें को फॉलो करते हैं। जो पुराना टीचर होगा वो आपको कहेगा कि नहीं, इतना पढ़ने से गड़बड़ा जाएगा, थोड़ा और पढ़िए, यहाँ पर फंस जाता है, आप इसको भी देख के जाइएगा। और एग्जाम वाला भी कोशिश करता है कि हमेशा दो चार क्वेश्चन नया पूछें। तो आप जो एग्जाम जो अभी पैटर्न चल रहा है वो पैटर्न पढ़ के जाते हैं, एग्जाम में दो चार क्वेश्चन नया आ जाता है, उतना ही से आप फेल हो जाते हैं। तो ये आपको एक जो पुराने शिक्षक हैं वही आपको सही बात बताएंगे, जो काफ़ी घेल झेल चुके हैं। तो चूँकि ऑफलाइन में हम लाखों लोग को पढ़ाए हैं, बहुत लोग का अनुभव लिए हैं, इसलिए हम टाइम लेते हैं। सबसे बड़ा दिख हमारे यहाँ समस्या बस एक ही है कि टाइम थोड़ा हम ज़्यादा लेते हैं पढ़ाने में। तो टाइम पढ़ाने में ज़्यादा क्यों लगता है? जाहिर है कि हम कोशिश करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाने का, और आप लोग कोशिश करते हैं कि शॉर्टकट कितना जल्दी हो जाए। तो भाई शॉर्टकट का अब रास्ते नहीं बचा है, ये बात आप समझने के लिए तैयार नहीं होते हैं। अब वो भी सोचिए ना, आप थोड़ा सोचिए, अभी हम दस बजे का बैच अगले महीने हमारा समाप्त होगा, छब्बीस जनवरी को बैच खुला था। हमारा बैच लॉकडाउन में भी चला था, लॉकडाउन में भी हमारा बैच चलते रहा है, बंद नहीं हुआ है, चलते रहा है। आप सोचिए, एक नवीन अंकगणित पढ़ाने में हमको एक साल का समय लगा, एक साल का समय लगा। तो क्या नवीन अंकगणित बोले तो केवल नवीन अंकगणित आपको थोड़ी पढ़ाए, हर एक चैप्टर के पहले हम अपना थ्योरी आपको पढ़ाए, थ्योरी पढ़ाने के बाद उसका एक्सरसाइज पढ़ाए, टाइम इसमें लगा। जो लोग पढ़े होंगे आप मिला के देख लीजिएगा कि यदि मान लिया जाए कि बारह महीना, बारह महीना में नौ महीना हम आपको थ्योरी पढ़ाए, एक्सरसाइज पढ़ाने में तो हमको तीन ही माह लगता है। तो केवल आप नवीन अंकगणित पढ़िएगा तो, तो हम तीन महीना में भी पढ़ा के छोड़ सकते हैं, लेकिन फायदा नहीं होगा। तो फिर हम पढ़ाएं क्या? जब आप पढ़ने आए, आप एक रुपया दीजिए चाहे एक लाख रुपया दीजिए, आप पढ़ने आए इस भरोसे से कि हमारा काम हो जाए। तो जब तक हम आपको एक अच्छा थ्योरी नहीं पढ़ाएंगे तब तक ये एक्सरसाइज कैसे आपका बनेगा अच्छा से।
तब तो हम केवल ये आपको बता दें कि क्वेश्चन ऐसे बनता है, हम बनाना जानते हैं, आप बनाना जानिए चाहे मत जानिए, तब तो वो बात हो गई। तो हम आपको देखिएगा कोई भी चैप्टर में, कोई भी चैप्टर में यदि हम एक सप्ताह आपको थ्योरी पढ़ाए हैं तो मात्र तीन दिन में आपको एक्सरसाइज पढ़ा दिए। तो मेन थ्योरी पढ़ाने में हमको टाइम लगता है, और थ्योरी पढ़ाने का मतलब है कि आपका कंसेप्ट अच्छा करना, और कंसेप्ट आपका अच्छा करते हैं तब हम आपको एक्सरसाइज पढ़ाते हैं हर एक चैप्टर में, तो इसमें टाइम लगता है। तो फिर से निष्कर्ष बता दे रहे हैं, जिस पर्पस से हम वीडियो बनाए हैं वो पर्पस बता दे रहे हैं कि किन्हीं को भी पढ़ना चाहते हैं तो 31 दिसंबर 2021 तक आप एडमिशन करवा लीजिए। यदि आपको नवीन अंकगणित पढ़ना है तो ग्यारह सौ रुपया जो पहले का फी है, और यदि हमारा बुक पढ़ना है तो इकतीस सौ रुपया, जिसका नाम भी हम देते हैं लाइफ टाइम। लाइफ टाइम इसलिए देते हैं कि आप हमारे पास पढ़ने के लिए आए हैं कि एग्ज़ाम पास करें, तो जब तक आप एग्ज़ाम पास नहीं करते हैं तब तक आप हमारे पास पढ़ सकते हैं। तो जिनको भी एडमिशन करवाना है, आर एस अग्रवाल पढ़ना है नवीन गणित, तो ग्यारह सौ रुपया, इकतीस सौ रुपया में आप एडमिशन करवा लीजिए, और आपको जब मर्जी है तब से पढ़ाई शुरू करिए। आपको लगता है कि हम अभी नहीं पढ़ेंगे, हम छः माह बाद से पढ़ना शुरू करेंगे, तो आप छः माह बाद से बैच शुरू करिएगा, लेकिन एडमिशन अभी ही करवा लीजिए, क्योंकि एक जनवरी के बाद कुछ भी करिएगा हम फी कम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम भी किसी को कमिटमेंट कर दिए हैं, हम भी अपने समाज में कमिटमेंट कर लिए हैं, तो हमारी भी मजबूरी हो जाएगी। तो आपको जब पढ़ना है तब पढ़िए, लेकिन एडमिशन 31 दिसंबर इक्कीस से पहले आप करवा लीजिए। और धन्यवाद, यही कहना था। अब हम वीडियो को बंद कर रहे हैं।